सर्दियों के सीज़न में मटर हम यूज़ ना करें ऐसा नहीं हो सकता। लगभग हमारे दो से तीन दिन में मटर यूज़ होती ही है सर्दियों में। तो सबसे ज़्यादा आलस आता है हमें इनको छीलने में, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो मैं बताऊँगी आपको एक छोटी सी ट्रिक कि आप इससे बहुत सारी मटर को आसानी से चुटकियों में छील सकेंगे। तो पहले मैंने, मेरे वन के जी के समथिंग मेरे पास ये मटर थी तो मैंने एक पतीले में पानी डाल के गर्म रख दिया है गैस पे और हल्का सा गुनगुना करना है, हमें इसमें कोई ज़्यादा उबाल नहीं लाना है। हल्का सा जब ये देखो, मैं आपको एक बार दिखाती हूँ कि कितना मतलब गुनगुना होना चाहिए कि अभी तो ये बिल्कुल गर्म भी नहीं हुआ, ठंडा पानी है, इसमें हम इस मटर को डाल देंगे। जितने भी आपके पास है उसी के हिसाब से आप डाल दीजिए कि बस इतना इतना पानी रखना है कि ये इसमें आसानी से डिप हो जाए। तो मैंने भी इसमें मटर डाल ली है सारी की सारी जितनी भी मेरे पास है, आप उसी के अकॉर्डिंग डाल लीजिए। अभी ये पानी गर्म नहीं हुआ है तो इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे। अब ये मतलब बिल्कुल नॉर्मल पानी है कि इसमें मैं आसानी से हाथ दे पा रही हूँ। इतना हो कि हम इसमें थोड़ा गुनगुना सा हो जाए जब इसको उतार लेंगे। और देखो इसमें से थोड़ी सी भाप निकलने लग गई है। इसके बाद आप क्या लीजिए, आपके पास या तो कोई घर में चार्जर होगा तो उसकी सहायता से भी आप आसानी से मटर छील सकेंगे। जैसे मैंने चार्जर लिया है तो आप इसको, क्योंकि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई हैं तो इससे आसानी से मटर चुटकियों में छिल जाएँगी और आपको बिल्कुल भी कोई भी परेशानी नहीं होगी और बहुत सारी मटर आसानी से छील पाएँगे। और ये इसमें थोड़ा मज़ा भी आता है छीलने में, क्योंकि इसमें हाथों की कोई भी हमें ताकत नहीं लगानी पड़ती और ऐसे मिनटों में बहुत सारी मटर छील के मैं आपको दिखाऊँगी। इसके अलावा अगर आप चार्जर भी यूज़ नहीं कर सकते तो मैं बताती हूँ आपको कि आपके पास इस टाइप का कोई प्लास्टिक का कार्ड हो तो उसकी सहायता से भी आप आसानी से बहुत सारी मटर छील सकते हैं। एक बार इस ट्रिक को ज़रूर अपना के देखिएगा और आप देखो इसमें एक भी मटर एक्स्ट्रा नहीं बची हुई है। इससे आप मिनटों में बहुत सारी मटर आसानी से छील पाएँगे और आपको मज़े भी आएँगे। अब मैं बताती हूँ आपको सेकंड टिप्स की जैसे हमारे किचन में आटा आता है तो उसमें जब ज़्यादा टाइम का हो जाता है तो उसमें कीड़े हो जाते हैं। तो उससे बचाने के लिए कि जिससे कि आपका आटा बिल्कुल ही सेफ़ रहे और उस वो ख़राब ना हो, उसमें कीड़े ना पड़े। तो जैसे ही आप आटा जब पिसवाते हैं तो उसके बाद एक न्यूज़पेपर लीजिए, उसमें हल्की सी हल्दी डालिए और उसको फैलाइए और बिल्कुल उसकी एक पुड़िया टाइप बना लीजिए। जैसे मैं बना रही हूँ, ऐसे आपका आटा कभी भी ख़राब नहीं होगा, चाहे आप उसे साल भर तक रख लीजिए, कभी भी उसमें कीड़े नहीं होंगे, कभी भी उसमें गंदी स्मेल नहीं आएगी। इस टाइप से आप उसके एक पाउच नुमा मतलब वो बना लीजिए पुड़िया। और इसके बाद हम आपके जैसे सुई हो या फिर पेन हो, मेरे पास इस टाइम पेन अवेलेबल था तो उसमें छोटे छोटे छेद कर दीजिए पेन की सहायता से। और इसको फिर आप कोई भी आटे की जो आपके पास बाल्टी वगैरह जो भी ड्रम व्रम रखते हो, उसमें इसको दबा के रख दीजिए। आटे में ऐसे दो तीन डाल दीजिए, जिससे कि इसकी जो स्मेल है वो आटे में रहेगी और आटा कभी भी ख़राब नहीं होगा। चाहे आप इसको साल भर तक यूज़ कीजिए, ये एस जिट जैसा है आपका आटा वैसा ही रहेगा। एक बार आप इसको यूज़ ज़रूर करिए के देखिए आपका आटा बिल्कुल सेफ़ रहेगा और बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। अगर आपको ये सब पसंद आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर कीजिए। धन्यवाद।